Hi friends, welcome to Fatima Papa's kitchen. आज का रेसिपी ब्रेड बोंडे एकदम बढ़िया से रहते हैं और ये मॉर्निंग breakfast में भी और इवनिंग स्नैक्स के जैसा भी ले सकते हैं। आज मज़े में तो एकदम अल्टीमेट रहते हैं। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। आप लोग को स्टेप बाय स्टेप बताती हूँ। दूसरा ये है कि इसमें अपना स्टफिंग का भी अब अच्छा सा बनता है, स्टफिंग बोलते सो। तो देखिए एकदम स्टेप बाय स्टेप आप लोग को बना के बताती हूँ। फर्स्ट स्टेप ये है कि अपन आलू, यहाँ पे पोटैटोस मैं 500 ग्राम्स आधा किलो ली हूँ। एक कैरेट, बड़ा कैरेट लेके साफ धो देकर विजिल्स लगा के अपन एक कुक हुए तक अपन पका लेना है। देखिए इस तरह से लगा दे के अपना पूरा पका लेके वो विजिल पूरा ठंडा हो गए बाद निकाल लीजिए। निकाल के देख के एक बार चेक कर लीजिए। अपने पोटैटोस बोलते सो बहुत बढ़िया से नरम गल चुके हैं। इसी स्टेज पे अब अपन पूरा को थोड़ा ठंडा हुए बाद एक पोटैटो मैशर को लेके इस तरह से पूरा से पूरा नरम कर दीजिए, क्योंकि पूरा अच्छा सा दबा दे के पूरा अच्छा सा स्मैश कर लीजिए। मैश करे बाद इसमें थोड़े अपन ingredients मिलाने का है। तो यार दूसरा बात यह है कि एक बार ध्यान में रख दीजिए, ये पूरा थोड़ा सा कूल होने दीजिए। और इसमें ऐड करते हैं एक ऑनियन फाइन चॉप्ड बारीक कटी हुई लीजिए। और अपन ये 150 ग्राम्स पीस बॉईल करे सो ली हूँ मैं, वो भी डाल दीजिए। और अपन इसमें ऐड करते हैं 1 टीस्पून ऑफ जिंजर गार्लिक का पेस्ट और 2 टीस्पून रेड चिल्ली पाउडर। ये प्लेस में आप लोग हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं, क्योंकि हरी मिर्ची डालने से छोटे बच्चे खाते इस टाइम हरी मिर्ची लगे तो छोड़ देते हैं, इसलिए लाल मिर्ची प्रीफर करती हूँ मैं। एक टीस्पून चाट मसाला, हाफ टी स्पून गरम मसाला, 2 टीस्पून धनिया पाउडर, साल्ट टेस्ट के मुताबिक डाल लीजिए, आधा नींबू का जूस डाल लेकर पूरा मिक्सचर को अपन अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। देखिए पूरा अच्छा सा मिक्स कर लेके इस तरह से अपना बैटर रेडी हो गया है। अब अपन इसको छोटे छोटे बॉल्स प्रिपेयर कर लेना है। हाथ को थोड़ा पानी से ढीला कर लेके पूरा अच्छा सा थोड़े साइज़ बोलते सो आप लोग की मर्ज़ी, कम ज़्यादा बड़ा छोटा आप लोग देख लीजिए। तो देखिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा ही साइज़ ले रही हूँ, क्योंकि मेरे पास सैंडविच के ब्रेड्स है। ये सैंडविच का ब्रेड बड़ा आता है, इसलिए स्टफिंग थोड़ा बड़ा सा ले रही हूँ मैं। तो देखिए इस तरह से पूरे अपने बॉल्स बना लीजिए, बना लेके साइड में रख लीजिए। और दूसरा तरफ एक मिक्सिंग बाउल को लेके उसमें अपन ऐड करते हैं 300 ग्राम्स ऑफ बेसन। बेसन को डाल देकर अब अपन थोड़े से ingredients ऐड करते हैं इसमें। अब first half teaspoon baking soda और एक टीस्पून अजवाइन। बेसन के रेसिपीज़ में अजवाइन ज़रूरी है। और हाफ टी स्पून हल्दी, टेस्ट के मुताबिक का नमक डाल देकर अपन इसको पूरा ingredients को मिले तक पूरा आटे में मिला लीजिए। मिला लेकर थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए अपने बैटर को मिक्स रेडी कर लेना है। ये भजिए डालते सो कंसिस्टेंसी तो मीन्स भजिए डालने का थोड़ा मोटा रहता है, लेकिन इसको जस्ट कोट होना है, इसलिए थोड़ा सा पतला ढीला कर लीजिए। ढीला कर लेके देखिए इस तरह से कंसिस्टेंसी रख कर साइड में रख लीजिए। और अपन इसको देखिए मेरे पास सैंडविच के ब्रेड से, आप लोग कॉर्नर्स कट करें तो भी चलता है, नहीं कट करें तो भी, ब्राउन पार्ट नहीं निकाले तो भी चलता है, क्योंकि वो अंदर रहता है, इसलिए अपने को कोई दिक्कत नहीं। इसको अपन पानी में डिप कर लेके अच्छा सा पानी पूरा निचोड़ दीजिए। अगर कहीं तो कहीं तो भी अपने ब्रेड सूखा रहे तो वहाँ पे भी पानी लगाकर इस तरह से पानी लगाकर पूरा अच्छा सा निचोड़ दे के पानी को। अब अपन इसमें अपन प्रिपेयर करे सो जो स्टफिंग था ना लड्डू, वो अंदर रख दीजिए। रख देकर चार तरफ से अपना पूरा कवर कर दे के अंदर का स्टफिंग नहीं दिखे जैसा पूरा कवर करके अच्छा सा बॉल के जैसा बना लीजिए। देखिए मेरे पास सैंडविच ब्रेड रहने से थोड़े से बड़े रहे, बड़े हो रहे हैं बोंडे। ये बड़े छोटे अपनी मर्ज़ी, छोटा ब्रेड लिया तो छोटा स्टफिंग लीजिए। अब अपन ये बाल को अपना ऑलरेडी प्रिपेयर करें सो बेसन का बैटर है ना, वो बैटर में डिप कर लीजिए। डिप करके पूरा अच्छा से ऊपर से पूरा कोट कर दीजिए। कोट कर दे के अब अपन ऑलरेडी मैं डीप फ्राई के लिए ऑयल रख चुकी हूँ। देखिए इस तरह से उठाकर अपन ऑयल में डाल देना है। तो देखिए मेरा ऑयल ऑलरेडी गर्म हो चुका है, थोड़ा चेक भी कर ली हूँ मैं। अब अपन, अपन तैयार करें सो जो bread bonda है ना, उसको निकाल के अपन इस तरह से डाल दीजिए। इस तरह से पूरे बोंडे अपन डाल देकर अपने bread बोंडे बोलते सो तैयार कर लेना है। देखिए एकदम डार्क ब्राउन नहीं जैसा लाइट गोल्डन ब्राउन आए तक अपन इसको सौते कर लेना है, क्योंकि अपन अंदर का स्टफिंग ऑलरेडी पक चुका है और ब्रेड पकने में टाइम नहीं लगता है। ऊपर का जो कोटिंग का रहता है ना, इसलिए वो ज़्यादा नहीं होना। देखिए इस तरह से कलर आए बाद निकाल दीजिए। एकदम खाने में सर्व करने के लिए रेडी हो गए अपने bread बोंडे। तो ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आए तो लाइक करो, फ्रेंड्स को रिलेटिव्स को शेयर करो, Subscribe करो। Thanks for watching, bye.